हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। आज हम इस वीडियो में 20 बाय 40 का एक मकान है जो उसका front elevation है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। अक्सर होता क्या है कि हमारे घर का जितना फ्रंट कम होता है उसमें एलिवेशन देते समय काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज़न होती है। अगर इस घर की बात करें तो 20 फीट का फ्रंट है, एलिवेशन भी काफ़ी शानदार है और साथ ही यहाँ पे आपको Car Parking भी दी गई है। तो मैं अंदर से आपको थोड़ा दिखाऊंगा भी कि Car Parking के लिए जो जगह छोड़ी है वो कितनी है। तो अगर मैं यहाँ सबसे पहले बात करने वाला हूँ जो हमारा ये गेट दिया हुआ है, इस गेट की चौड़ाई है 10 फीट। ये बाहर की साइड ही खुलेगा, अगर गेट की लंबाई नापेंगे तो थोड़ा ज़्यादा है, बट जैसे ही हमारी Car Parking के लिए जो क्लियर स्पेन है वो हमारी 10 फीट का है। साथ ही आप यहाँ पे जो देखने वाले हैं ऊपर आप देख लीजिए, जो एक तो जहाँ मैंने Car Parking वाला था वो तो ओपन है, और साइड में आप जो विंडो दिख रही है वो हमारी किचन के लिए है। अगर हम ऊपर देखते हैं तो आपको साइड में लेफ़्ट साइड में आपको ग्लास रेलिंग मिल जाएगी जो कि बालकनी है और रूम भी है। और यहाँ पे जो हमारी ये वॉल रहेगी कंपाउंड वॉल, यहाँ पे इस तरीके से डिज़ाइन दिया हुआ है जैसे आपको दिख रहा है। ये ज़्यादा बड़ा इसका स्पेस नहीं है, सिर्फ जो फ्रंट की लेंथ है वो 20 फीट ही है। तो बहुत सी कन्फ्यूज़न सी रहती हैं, तो इससे आपको काफ़ी आइडिया मिल ही जाएगा। अभी हम ऊपर चलते हैं तो जैसे ही देखेंगे जो हमारा ममटी का एरिया है, जो स्टेयर केस का पोर्शन रहता है, जहाँ आप देखेंगे तो वहाँ भी जो विंडो है वो बॉक्स को कवर करके डिज़ाइन दिया गया है पूरा, जैसे आप यहाँ देख पा रहे हैं। और विंडो का जो साइज़ है वो छः बाई छः में ये विंडो बनाई गई है। और यहाँ पे जो आप गिलास की रेलिंग देख रहे हैं उसके बराबर में यहाँ पे आपको वर्टिकली तीन पाइप दिख रहे हैं, होल पाइप, ये भी इसी तरीके से लगाए गए हैं ताकि ये लुक में और अच्छी डिज़ाइन निकल पाए। अभी मैं यहाँ से अंदर से आपको बताऊँ तो जैसे मैंने बोला था कि ये जो अभी Car Parking का एरिया है ये 10 बाय 15 स्क्वायर फीट का है, मतलब 10 बाय 15 का ये दिया हुआ है। इसमें आपकी ईजिली कार आ जाएगी, जो भी आपकी छोटी से थोड़ी बड़ी भी होगी तो भी आ जाएगी। तो आप यहाँ इस तरीके से दे सकते हैं। अभी अगर आपको इसका घर का पूरा वॉक थ्रू चाहिए अंदर से सारी चीज़ें डिटेल में, तो उसके ऊपर मैं एक अलग वीडियो डालने वाला हूँ। अभी मैं फ्रंट के बारे में डिस्कस कर रहा था, तो वो भी देखना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अभी तक नहीं किया है तो। साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि जो भी हम वॉक थ्रू डालें उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। और भी वॉक थ्रू हमने डाल रखे हैं चैनल पर जाके, तो उनको देख लेना। Thank you for watching video, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो।